ओम नमस्षिवाई तंत्र के रचैता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है ये जो डाकिनी मंत्र है ऐसा मोहिनी मंत्र मैंने आस तक नहीं देखा एक बार किसी पर लगा दिया जाए तो सामने वाला देखते ही देखते साधक के वशिभूत हो जाता है एक बार मैंने ऐसे ही किसी अपने साधक को ये मंत्र दिया था तो उसने रातो रात इसे सिद्ध कर लिया और अगले ही दिन जो भी साध्या थी वो उनके पैरों में बड़ी थी तो इतना चमतकारी है ये डाकिनी मंत्र इस डाकिनी मंत्र को कभी भी किसी का अनिष्ट करने के लिए प्रियोग में ना लाए और मैं अपने सभी सादकों से ये कहना चाहूँगा कि इसको तभी लगाएं जब आप सब कुछ करके हार चुके हों क्योंकि ये तभी लगती है जब आपको मंत्र चलाना आता हो जब तक आप गलतिया नहीं करेंगे तब तक आपको मंत्र चलाना नहीं आएगा तो ये अच्छी बात है कि अब तक आपका काम नहीं बना है आप इस डाकिनी मुहिनी मंत्र को प्रियोग में ला सकते हैं आपको करना क्या है कि विदिवत इस मंत्र का 108 की संख्या में प्रहता काल या फिर साय काल इन दो समय पर 108 की संख्या में आपको जब करना है ये जब आप निरंतर करते रहें ये 21 दिनों तक या फिर 41 दिनों तक अगर 21 दिनों के भीतर भीतर आपको असर दिख जाता है तो आप इस साधना को बीच में मत छोड़िएगा आपको ये पूरी 21 दिन तक या फिर 41 दिनों तक पूरी करनी है इससे ये मंत्र सिद्ध हो जाएगा इसके बाद आपके पास एक ऐसी आलोकिक शक्ति आ जाएगी जो की जो भी आपके संपर्क में आएगा उसको आपके अधीन कर देगी बस वो टक टकी लगाए आपको देखता रहेगा यदि आपको किसी को आकरशित करना हो तो बस अपने मन ही मन इस मंत्र को एक बार पढ़कर उसके तरफ फूक मार दीजिए ऐसा करने से सामने वाला देखते ही देखते आपसे वशिभूत हो जाएगा जैसा आप कहोगे वैसा करेगा इस मंत्र को भली बाती सुन लीजिए क्योंकि मंत्र थोड़ा लंबा है जंगल की जोगनी पाताल के नाग उठ गए मेरे वीर अमुक को लाओ मेरे पास अमुक मतलब जो भी साथ्या है अगर किसी स्पेसिफिक को अट्रेक्ट करना है तो अमुक की जगए उसका नाम आएगा जहां जहां जावे मेरी सलाई तहां तहां लाज कजभरी अतासो अमरी एक एक फुक फिरो मंत्र इश्वरो वाचा मेरी भक्ती गुरु की शक्ती पिंड काचा वचन साचा इस मंत्र को आपको प्रती दिन 108 की संख्या में सिद्ध कर लेना है जैसा मैंने आपको पहले बताए उस तरह से आप इसको शुब मूरत में किसी होली दिवाली, ग्रहन काल साफधनियों में आपको मास मदीरा, अंडा ये सब कुछ वर्जित है महिलाओं के लिए पीरेट्स में इसको ना करें और इसके बाद पूर्ण श्रद्धा के साथ इस प्रयोग को कीजिए और फिर देखिए किस तरह से आपके मनुवांचित काज सफल होते हैं इस मंतर के बारे में किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप कॉल कर सकते हैं ट्रिपल आइंट वेट फूर सोला पच्चिस पर धन्यवाद